Nitish Kumar अब राजपूतों को एकजुट करने के लिए हर वो संभव प्रयास कर रहे हैं जितना वो कर सकते हैं। नीतीश कुमार अपने तमाम राजपूत नेताओं को ये कह चुके हैं कि आपको किसी तरीके से राजपूतों को एकजुट करना है। एक तरफ आनंद मोहन को जेल से निकालने के लिए कानून को बदला गया, तो वहीं दूसरी तरफ अब प्रभुनाथ सिंह के समर्थकों को एकजुट करने की तैयारी चल रही है। और अब इसी पर चर्चा करेंगे कि आखिर आनंद मोहन से अब प्रभुनाथ सिंह का तक का सफर किस तरीके से नीतीश कुमार पूरा करेंगे। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब आते हैं कि आनंद मोहन से प्रभुनाथ सिंह तक का सफर नीतीश कुमार को पूरा करना है। आनंद मोहन को तो उन्होंने जेल से निकाल दिया, कानून को बदल दिया, लेकिन अब प्रभुनाथ सिंह को वो कैसे निकालेंगे, प्रभुनाथ सिंह के समर्थकों को वो कैसे एकजुट करेंगे, इस पर चर्चा हो रही है। और नीतीश कुमार ने अपने राजपूत नेताओं को एक बड़ी जिम्मेदारी दी है। अब कैसे दी है और वो हम आपको बताते हैं। जिम्मेदारी ये कि ये तस्वीर आप देख रहे हैं, ये तस्वीर आप प्रभुनाथ सिंह के आवास पर देखते होंगे, उनके जो उनका घर है जो मसरख, वहां पर आप देखते होंगे। और वहां पर पहुंचे थे संजय सिंह, जेडीयू एमएलसी संजय सिंह, जो कि लगातार आपको पटना में राजपूतों के लिए एक कार्यक्रम करवाते रहते हैं। नीतीश कुमार को वहां पर उपस्थित करवाते हैं और ये दिखाते हैं कि राजपूत वोट बैंक जो है वो आपके साथ है। संजय सिंह गए हुए थे मसरख प्रभुनाथ सिंह के घर, वहां पर जाकर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। वो बताते हैं कि प्रभुनाथ सिंह के लिए वो लोग क्या कुछ कर रहे हैं, प्रभुनाथ सिंह के लिए वो कैसे जो है वो तैयारी कर रहे हैं। और उसके बाद बचते बचाते उन्होंने ये भी कहा कि नीतीश कुमार भी प्रभुनाथ सिंह के लिए क्या कर रहे हैं। और फिर वो प्रभुनाथ सिंह के भतीजे युवराज सुधीर सिंह की तरफ इशारा करते हैं और कहते हैं कि प्रभुनाथ भैया जो भी करते थे वो पूरा गुण जो है वो सुधीर में है। अब सुधीर तो हमको भैया कहता है, लेकिन हम तो प्रभुनाथ भैया कहते थे, तो उस हिसाब से इसको हमको चाचा कहना चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं, भैया कहता है, लेकिन तुमको अब बोल देते हैं कि बड़ी जिम्मेदारी है, तुमको समाज को लेकर आगे बढ़ना है। सुधीर सिंह भी कहते हैं जी भैया आगे लेकर बढ़ेंगे। फिर वहीं से संजय सिंह कहते हैं कि देखिए 28 तारीख को पटना आना है, 28 तारीख को आप सब लोग पटना पहुंचिए। पटना जो जेडीयू कार्यालय के बगल में मिलर हाई स्कूल है वहां पर कार्यक्रम होगा। रात में आप लोग पहुंचिए, बढ़िया भोजन होगा, अब फिर अगले दिन कार्यक्रम होगा। और संजय सिंह वहां पर तमाम अपने समाज के लोगों को न्योता देते हैं कि 28 तारीख को पटना आना है। और फिर जो नीतीश कुमार की एक रणनीति है वो सामने आ रही है कि नीतीश कुमार हर संभव प्रयास कर रहे हैं कि 2005 में जिस तरीके से राजपूत भूमिहार हमको अपना नेता मानते थे, ठीक उसी तरीके से भूमिहार तो भले ही ना माने, लेकिन राजपूतों को ये मना देना है कि नीतीश कुमार हमारे नेता हैं। आनंद मोहन को जेल से निकलवाना, आनंद मोहन के घर जाना, आनंद मोहन के लिए ये कहना कि हम क्या नहीं किए थे जब आप जेल में थे आपके लिए, लेकिन चलिए कोई नहीं, अब आप बाहर आ गए हैं। और फिर आनंद मोहन का नीतीश कुमार के लिए ये कहना कि आपके भाई को जिसने जेल से बाहर निकालने के लिए कानून बदला, उस व्यक्ति के लिए खड़ा रहना है ना अपने समाज के लोगों को। और फिर अब नीतीश कुमार के सिपाही संजय सिंह प्रभुनाथ सिंह के घर जाते हैं, वहां पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बताते हैं कि अब हम लोगों को पटना चलना है, वहां पर क्षत्रियों का एक जो है जनसैलाब दिखाना है और ये बताना है कि किस तरीके से हम लोग एकजुट हैं। और अब देखिए किस तरीके से संजय सिंह जब कार्यक्रम करते हैं और अगर उस मंच पर नीतीश कुमार मौजूद रहते हैं तो क्या इस बार ये नारा लगेगा कि प्रभुनाथ सिंह को जेल से बाहर निकालो, क्योंकि संजय सिंह का वो कार्यक्रम और उसी में नारा लगा था कि आनंद मोहन को जेल से बाहर निकालो। और अब आगे देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।